दोस्तों, आज के समय में wedding photography की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। हर कोई अपनी wedding के लिए अलग से फोटोग्राफी करवाता है और वीडियो शूटिंग भी करवाता है। तो wedding photography में कौन-कौन सी शूट होती है, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि wedding photography में कौन-कौन सी शूट होती है और wedding photography क्या है। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग कौन सी सिटी में रहते हो। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाते हो, सर्च करते हो azazkaladiya.com, तो आपके सामने फर्स्ट पेज पे हमारी वेबसाइट आ जाएगी, जिसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि wedding photography क्या होता है। दोस्तों, किसी भी व्यक्ति के लिए उसकी शादी काफ़ी ज़्यादा मायने लगती है, इसीलिए शादी के खूबसूरत पलों को यादगार बनाने के लिए लोग wedding photography करवाते हैं। इसे लोग जब भी देखते हैं तब उनकी शादी की यादें ताज़ा हो जाती है और इसीलिए इसे wedding photography कराना ज़रूरी भी मानते हैं। इसलिए अब यह wedding photography का महत्व काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और सारे लोग अपने सारे पलों को कैप्चर करने के लिए अलग-अलग शूट करवाते रहते हैं। तो अब जान लेते हैं कि wedding photography में कौन-कौन से शूट होते हैं। तो दोस्तों, पहला होता है इसमें ट्रेडिशनल फोटोग्राफी, यानी कि जो भी हम ट्रेडिशनल चीज़ें करते हैं उन सब की फोटोग्राफी लेना, या उसके बाद होता है सिनेमैटिक वीडियोग्राफी। आज की wedding, wedding में लोग वीडियोग्राफी भी बहुत ज़्यादा करते हैं क्योंकि वीडियो शूटिंग भी बहुत अहम हिस्सा होता है। उसके बाद pre wedding photoshoot and video shooting, तो इसकी डिमांड भी आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। लोग शादी से पहले ही अपना प्रे वेडिंग फोटोशूट करते हैं किसी अच्छी सी जगह पे जाके और इसकी वीडियो शूटिंग भी कर लेते हैं। उसके बाद अगर मेहंदी है तो मेहंदी का शूट करते हैं, रिसेप्शन रखा है तो रिसेप्शन की शूटिंग होती है और इसके अलावा कोई शादी में होने वाली रस्म है तो उसकी भी शूटिंग की जाती है। तो wedding photography में ये सारी शूट होती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने जाना कि wedding photography में कौन-कौन सी शूट होती है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।